हेलो दोस्तों, welcome to genius himansh। आज हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है और राज-, राजस्थान के अंदर बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। और इस, जो मेनली आँखों का ये डिजीज़ है, बीमारी है, और ये इसका मेन देखिए आँखों में जो आई फ्लू ये हो रहा है अभी, इसके मेन फोर कारण के हम बारे में बात करेंगे, जिसका कौन-कौन से ये फोर कारण है जो जिम्मेदार हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए और लास्ट तक देखिए कि ये क्या है और किन बैक्टीरिया या वायरस से होता है और हम कैसे इससे बच सकते हैं और इसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे चार कारण जो जिम्मेदार हैं। देखिए दोस्तों, ये एक होता है जिसमें हम वायरल conjunctivitis बोलते हैं जिसको, यानी कि वायरस की वजह से होता है। ये वाला देखिए पॉइंट कि वायरल conjunctivitis के वजह से होता है और इसमें कौन-कौन से वायरल है देखिए, एडिनो, हार्पिस, सिम्पल्स, पोल्स और मिक्सो वायरस से ये होता है वायरल conjunctivitis. क्या होता है इसके अंदर देखिए, इसके अंदर होता क्या है कि ये जो अपने आँखें हैं तो इसमें पहले क्या होता है, एक आँख में ये होता है और फिर कुछ समय बाद ये क्या होता है, दोनों आँखों में हो जाता है। यानी कि कहने का मतलब ये वायरल conjunctivitis जो है पहले एक आँखों में होता है और फिर कुछ दिनों में दूसरी आँखों में भी फैल जाता है। दूसरा होता है बैक्टीरियल conjunctivitis. ये बैक्टीरियल conjunctivitis की बात हम बात कर रहे हैं। ये क्या होता है कि बैक्टीरिया जो इन्फेक्टेड व्यक्ति हैं, जिनको ये इन्फेक्शन है बैक्टीरियल conjunctivitis, वो क्या होते हैं, उनकी आँखों से निकलने वाले जो भी डिस्चार्ज वगैरह होता है, लाइक आँखों से कीचड़ अगर निकल रहा है या आँसू वगैरह निकल रहा है, तो ये किसी के भी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कांटेक्ट में अगर आते हैं तो ये बैक्टीरियल conjunctivitis जो है फैलता है। नेक्स्ट अगर देखें थर्ड नंबर यानी थर्ड कारण, इसको हम बोलते हैं एलर्जिक conjunctivitis. एलर्जिक conjunctivitis में देखिए दोस्तों क्या होता है कि जो परागकण, परागकण यानी आप समझते होंगे कि, आ, ये फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर होते हैं, जो ये रिप्रोडक्शन में या के लिए हेल्प करते हैं। तो ये परागकण होते हैं जो पॉलिनेशन होकर के फिर, आ, फ्लावर के अंदर जाते हैं और उसको रिप्रोड्यूस करते हैं, उसको फ्यूज करते हैं फीमेल गैमेट को, इसी को हम बोलते हैं परागकण। तो ये परागकण है या जो पालतू जानवरें हैं, पालतू जानवर जिसकी रूसी है, धूल कण या जब जो डस्ट वगैरह है आपके एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में, ये सारे जो है रीजन होते हैं एलर्जिक conjunctivitis के, ठीक है। और यह कंटेजियस यानी कि संक्रामक नहीं होता है, यह जो है ज़्यादा संक्रामक नहीं होता है, जैसे किसी को हुआ तो दूसरे को हो जाए, ये संक्रामक नहीं है। कौन सी? एलर्जिक conjunctivitis, यानी कि एलर्जी की वजह से हो जाता है, इसलिए इसका नाम क्या दिया, एलर्जिक conjunctivitis, क्योंकि ये परागकण पालतू जानवरों के रूसी धूल कणों से वगैरह से हो जाता है, जिसमें आँख लाल हो जाते हैं, ये सब हो जाता है, तो हम उसको एलर्जिक conjunctivitis बोलते हैं। और इसमें ऐसा नहीं कि फिर उसको अगर किसी एक पर्सन को हुआ है तो वो दूसरे पर्सन को भी होगा, तो ये एलर्जिक conjunctivitis संक्रामक नहीं है। नेक्स्ट फोर्थ की अगर हम बात करें तो फोर्थ है केमिकल conjunctivitis. केमिकल conjunctivitis भी क्या है, जैसे viral conjunctivitis है वैसे ही ये क्या है केमिकल्स की वजह से, मतलब क्या है जैसे आप धुएँ के अंदर एसिड या अल्कालाइन जैसे केमिकल्स वगैरह आंखों में अगर ज़्यादा उसके कॉन्टैक्ट में आते हैं तो ये जो है केमिकल conjunctivitis होती है। इसके वजह से भी आंखें क्या होती है, रेड कलर की हो जाती है, रेड हो जाती है और साथ उससे कीचड़ वगैरह आने लगते हैं। तो ये भी जो है उतनी संक्रामक नहीं है। संक्रामक अगर दोस्तों बात करें तो इसमें से कौन सी है, देखिए ये viral conjunctivitis है और बैक्टीरियल conjunctivitis है, ठीक है, ये दोनों संक्रामक है। तो चलिए अब हम यानी कि देखिए अभी जो ये बीमारी चल रही है ये, ये वायरस की वजह से भी होता है और बैक्टीरियल के भी वजह से होता है, वायरस और बैक्टीरिया दोनों की वजह से है। अब चलिए इसके हम बात करेंगे कि इसके लक्षण क्या-क्या हो सकते हैं, यानी आई फ्लू के क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं, इसकी अब हम बात करेंगे। तो देखिए इसके लक्षण की अगर बात करें तो इसमें है कि देखिए आंखें जो है लाल हो जाता है, हो जाती है और सूज जाती है। आंखें लाल हो जाती है और क्या होती है, सूज जाती है, यानी कि फूल जाती है, स्वेलिंग सी आ जाती है। आंखों में लगातार पानी आते रहता है और जैसा लगता है कि सब कुछ जो है थोड़ा सा धुंधला सा दिख रहा है। तो आप समझ जाइए ये सब सारे सिम्टम्स अगर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं आई फ्लू के ये लक्षण हैं। इसी में अगर नेक्स्ट और सिम्टम्स की बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट सिम्टम्स जैसे आंखों से देखिए क्या है, आंखों से खून भी आ सकता है। ये ज़्यादा रेयर केस की हम बात कर रहे हैं कि आंखों से खून आ सकता है, ठीक है। पलकों पे भी क्या होती है, सूजन आती है, तो मतलब कि एकदम परफेक्ट है कि आपको सूजन आना ही आना है। अगर ऐसे conjunctivitis है तो ये सूजन आ जाता है, तो पलकों पे भी थोड़ी सी सूजन आ जाती है। पलकें आपस में चिपक भी जाती है कीचड़ की वजह से। अगर आप रात में जैसे सोते हो, सुबह जब उठेंगे तो पूरी आंखों में जो है कीचड़ वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। ये जो वेस्ट मटेरियल जो है और उसके वजह से जो है आपकी पलकें क्या होती है, आपस में चिपक जाती है। नेक्स्ट खुजली वगैरह भी बहुत सारे हो, ज़्यादा होती है और दर्द होता है, ठीक है। गड़न सी होती है, ऐसा लगेगा आंखों में कुछ कोई डस्ट पार्टिकल या कुछ नीडल या कुछ भी है जो कि अब जिसके वजह से आपको गड़न सी या चुभन सी हो रही है, खुजली होती है, ठीक है। और सेकंड थिंग्स, लास्ट थिंग्स की अगर बात करें, लास्ट सिम्टम्स की, तो इसमें क्या होता है, तेज़ रोशनी ख़राब लगती है। जो तेज़ रोशनी होती है वो क्या होती है, ख़राब सी लगती है, मतलब कि आप ज़्यादा ब्राइट लाइट में अगर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि लाइट जो है ज़्यादा से ज़्यादा है, जो आपकी आँख जो है इसको क्या से इसको सहन नहीं कर पाती है। तो दोस्तों ये थे ये जो conjunctivitis है, आई जिसको हम आई फ्लू और इसको आँख आना भी बोलते हैं, इसके क्या थे कि किस वजह से हो रहा है, चार कारण और इसके लक्षण। अब हम बात करेंगे कि इससे हम कैसे बच सकते हैं, इसके क्या-क्या जो है बचाव हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या हमें सावधानी बरतनी चाहिए अगर ये आँख आना या viral या बैक्टीरियल conjunctivitis जो हुआ है या हो रहा है किसी पर्सन को, या आपको अगर नहीं है तो हम क्या-क्या सावधानी इसमें बरत सकते हैं, क्या-क्या हम आ, अपने हिसाब से हम उस डिजीज़ से बचने के लिए क्या कर सकते हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहला जो है हम क्या कर सकते हैं कि आँखों को बार-बार जो है हम छूते हैं या रगड़ते हैं, यह सब नहीं करनी चाहिए। अगर इनकेस conjunctivitis है तो हमें आँखों को बार बार नहीं टच करनी चाहिए, या उसको अगर खुजली वगैरह हो रही है तो उसको ज़्यादा रगड़नी नहीं चाहिए। इससे जो है ज़्यादा आपके आँखों में फिर जो है ये वायरल या बैक्टीरिया आपके हाथों में आएंगे, फिर आप किसी चीज़ को टच करेंगे, फिर वो वायरस या बैक्टीरिया फिर वहाँ पे होंगे और कोई पर्सन टच करेगा तो उसको भी होगा। जैसे दोस्तों देखिए, जैसे कोरोना में हम जितनी सावधानियाँ बरत रहे थे सेम वही चीज़ है। कोरोना क्या है ज़्यादा मतलब कि नुकसान किया, लेकिन ये भी वही है। ये कि देखिए फ्लू इसका नेम इसलिए दिया गया क्योंकि ये क्या है, ये कुछ ज़्यादा तेज़ी से जब फैलता है तो हम फ्लू दे देते हैं, और अगर आई है तो आई फ्लू, जैसे बर्ड फ्लू भी होता है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगर सावधानी हमें क्या करनी है कि बच्चों के स्कूल बैग वगैरह में आप सैनिटाइजर रख सकते हैं, जिससे बच्चे स्कूल अगर जाते हैं तो अपने बार बार हाथ सैनिटाइज करें, जैसे कि जो हमने सावधानियाँ कोरोना काल में रखी थी। साबुन गर्म पानी, साबुन या गर्म पानी से क्या करें, हाथों को धोएं, ठीक है। नेक्स्ट है कि सोने से पहले कॉन्टैक्ट लेंस हटा दें। अगर कॉन्टैक्ट लेंस आप यूज करते हैं तो सोने से पहले उसको क्या करें, हटा दें। तौलिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये पॉइंट कि तौलिया है या तकिया है, मेकअप का जो सामान है अगर आप यूज कर रहे हैं, कर रही हैं, तो ये सारी चीज़ जो जो है शेयर नहीं करनी चाहिए। अभी इस समय जो है आप अगर तौलिया जैसे किसी पर्सन, कोई पर्सन इन्फेक्टेड है तो उस पर्सन का अलग ही तौलिया, तकिया, मेकअप वगैरह सारा अलग होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो शेयर कर रहे हैं या कोई घर के दूसरे पर्सन उसको यूज कर रहे हैं तो मे बी वो इन्फेक्टेड होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, स्विमिंग पूल की अगर बात करें, जैसे आप अगर कहीं स्विमिंग करने जा रहे हैं तो वहाँ पे स्विमिंग पूल में चश्मे का यूज करें। मेनली अगर जैसे आप conjunctivitis नहीं है, आपको ये बीमारी नहीं है, तो आप वहाँ पे स्विमिंग पूल के अंदर जो स्विमिंग के जो गॉगल्स आते हैं, चश्मे आते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, जिससे कि आप इस वायरस से बहुत हद तक बच सकते हैं कि अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन उसके अंदर स्विमिंग किया है तो मे बी उस वायरस से आप बच सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों कि इन्फेक्शन होने पर क्या करें कि स्विमिंग ना करें। अगर जैसे अब देखो अभी पहले वाले पॉइंट मैंने क्या बोला कि अगर इन्फेक्ट नहीं है और अगर आप स्विमिंग वगैरह के लिए जाते हैं तो कोशिश करें कि आप स्विमिंग पूल में जो है स्विमिंग चश्मे का यूज करें। और नेक्स्ट यहाँ पे है क्या, इन्फेक्शन होने पर स्विमिंग ना करें। अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो स्विमिंग करने जाएंगे तो definitely you can infect many peoples, आप ज़्यादा से ज़्यादा पीपल को इन्फेक्ट कर सकते हो, इसलिए ये स्विमिंग ना करें। नेक्स्ट है कि पानी से आंखों को जो है दिन में दो से तीन बार ज़रूर धोएं। इससे क्या होगा, पानी से धोने से क्या होता है, आंखों के कचरे वगैरह हैं या खुजली वगैरह जो अगर आपके आंखों में हो रही है या आपके आंखों में जो है थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कुछ चुभन सी है, तो थोड़ी सी राहत मिलेगी उसमें। और ज़्यादा हो रहा है तो डेफिनेटली डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो ये था दोस्तों कि हम कैसे इस डिजीज़ से बच सकते हैं, ये डिजीज़ क्या है और इसके क्या-क्या सिम्टम्स हैं। तो इन बातों को अगर हम ध्यान में रखें तो डेफिनेटली इस आई फ्लू को हम बहुत हद तक जो है इसको ख़त्म कर सकते हैं और इसको ज़्यादा बढ़ने से हम रोक सकते हैं। धन्यवाद।